Hello welcome back to my YouTube channel. तो आज हम बताने वाले हैं 3310 के बारे में। इसके हम पूरे प्रॉब्लम के फाइंड करके बताएंगे कि कैसे क्या प्रॉब्लम आ जाते हैं ये फ़ोन में। ज़्यादातर ज़्यादातर ये फ़ोन में प्रॉब्लम आता है इंसर्ट सिम, चार्जिंग और डिस्प्ले और डिस्प्ले लाइट, और कभी कभार कीपैड का भी प्रॉब्लम आ जाता है। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। दरअसल ये फ़ोन में आईसियाँ कितनी लगी है वो भी बता देता हूँ मैं आपको। ये हमारी एक एम एम सी हो गई है और एक ये सी पी हो गया और एक ये पी एफ ओ आई सी हो गई, यानी ये तीनों आई सी का ही खेल है। यानी इसमें सिर्फ ये बोर्ड में ये समझ लो अब तीन ही आई सी है, बाकी तो ये सब कंपोनेंट है छोटे छोटे लगे हुए। तो अगर आपका कैमरा वर्क नहीं कर रहा है तो आपको क्या चेक करना है, यहाँ पे कुछ कंपोनेंट लगे हुए सीरीज़ में, तो ये आपको ये चेक कर लेना है ग्राउंड से शॉर्ट तो नहीं है, तो और इसके कनेक्शन सी पी ओ में ही जा रहे हैं। तो देख लीजिए कैमरे के कनेक्शन कुछ इस तरीके से है। तो अभी हम बारी आ जाती है हमारी कीपैड की। अगर कीपैड आपका वर्क नहीं कर रहा है या तो सिम, अभी पहले हम सिम ट्रे की बात कर लेते हैं। तो देख लीजिए ये हमारा कुछ इस तरीके से सिम ट्रे के कनेक्शन है। यहाँ पे कुछ कंपोनेंट लगे हुए हैं छोटे मोटे, तो देख लीजिए आप इस तरीके से। तो इसका भी सप्लाई ज़्यादातर सी पी ओ में गया हुआ है। तो ये हो गया है हमारा सिम ट्रे का, ठीक है। तो अब आ जाते हैं हम ऑन ऑफ की के तरफ। ऑन ऑफ की के देख लीजिए यहाँ पे डायग्राम बना हुआ है, ये जैसा यहाँ पे देख पा रहे हैं पावर की वगैरह ये सब दिया हुआ है, zero number button, one two three four five six. तो ये कलर कोटिंग के हिसाब से, कलर कोटिंग का मतलब ये, ये जो कलर कोटिंग है उसके हिसाब से यहाँ पे बताया गया है कि हमारी बटनें कौन-कौन सी है। तो इसमें भी कुछ इस तरीके के कनेक्शन है। कई बार हमारा पत्ता भी ख़राब हो जाता है, कई बार कंपोनेंट ख़राब हो जाता है, कई बार सी पी ओ ड्राई हो जाता है। तो आपको अगर कीपैड का प्रॉब्लम बनाना है तो आपको ये सब चीज़ें चेक करनी पड़ेंगी। अब आ जाते हैं हम बारी नेटवर्क पे। तो नेटवर्क का एकदम सिंपल फंडा है। अगर आपके फ़ोन में नेटवर्क प्रॉब्लम आया तो सबसे पहले आप ये सब लाइन चेक कर लो, एंटीना वगैरह बराबर है कि नहीं, नहीं हुआ तो सिर्फ पी एफ ओ बदल लो, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। बस नेटवर्क में इतना ही था, बाकी नेटवर्क में कुछ देखने की ज़रूरत है ही नहीं। तो अभी हम आ जाते हैं स्पीकर, माइक और रिंगर पे। तो देख लीजिए स्पीकर, माइक, रिंगर का भी कनेक्शन कुछ इस तरीके से गया हुआ है। माइक का कनेक्शन भी सी पी ओ में गया हुआ है, स्पीकर का कनेक्शन भी घूम फिर के सी पी ओ में गया हुआ है, रिंगर का कनेक्शन भी सी पी ओ में गया हुआ है। इसके अंदर कोई ऑडियो आईसी तक के नहीं लगी है, सब काम इसकी सी पी ओ आईसी कर रही है। तो देख लीजिए रिंगर का कुछ इस तरीके का था। अब आ जाते हैं हम हमारे एलसीडी के पास में। एलसीडी अगर आपकी ग्राफिक्स नहीं दे रही है तो आपको ये सब वैल्यू यहाँ की जो है चेक कर लेनी है। और ये जो कॉइल लगे है वन टू थ्री फोर, ये चारों कॉइल आपको चेक कर लेने हैं कि हमारे चारों कॉइल ओके है कि नहीं। डिस्प्ले का प्रॉब्लम ये कॉइल के थ्रू ही रहता है ज़्यादातर। अगर ये कॉइल पे ही हमारी सीपीयू की रीडिंग नहीं आएंगी तो भी हमारा डिस्प्ले वर्क नहीं करेगा। तो अब आ जाते हैं हम डिस्प्ले लाइट के तरफ। अगर आपके फ़ोन में डिस्प्ले लाइट नहीं आ रहा है तो आपको ये लाइनें चेक कर लेनी है, और इसकी भी लाइन सीपीयू में ही गई हुई है, यहाँ पे कोई कंपोनेंट के थ्रू होते हुए नहीं गई है। यहाँ लगे हैं दो तीन कंपोनेंट, तीन कंपोनेंट लगे, बाकी के बस और कुछ नहीं है। तीनों कंपोनेंट्स में से लाइन होते हुए डायरेक्ट सीपीयू में गई है, यानी इसमें इन्होंने लाइट आईसी भी नहीं दिया हुआ है। तो अब आ जाते हैं हम बारी इसके हेडफोन जैक पे। तो हेडफोन जैक जैक का भी देख लेते हैं कि कनेक्शन कैसे क्या है। तो यहाँ पे कंपोनेंट के थ्रू होते हुए कनेक्शन गए हैं हमारे डायरेक्ट कैपेसिटर के थ्रू होते हुए। कैपेसिटर के थ्रू होते हुए इसलिए जा रहे हैं कनेक्शन, अगर किसी ने हेडफोन जैक वगैरह लगाया और होम थिएटर में तो कई बार क्या होता है आईसियाँ उड़ा देता है, इसलिए कैपेसिटर ले रहते हैं यहाँ लगे हुए कि बैटरी करंट चार्ज करके डिस्चार्ज करते हैं। तो देख लीजिए कुछ यहाँ पे भी सीपीयू में ही गया है, यहाँ पे भी कोई ऑडियो आईसी में सप्लाई नहीं गया है। कहने का मतलब यही है इन्होंने सब कुछ सीपीयू से ही दे दिया है। तो अभी हम बारी आ जाती है हमारी चार्जिंग की। तो चार्जिंग का देखते हैं चार्जिंग कैसे क्या हो रहा है। तो ये तो हमारे ये आर एक्स टी एक्स वाले पॉइंट है, यूएसबी कनेक्ट होने वाले जो पीसी से कनेक्ट होता है। ये दोनों पॉइंट कंपोनेंट के थ्रू होते हुए गए हैं हमारे सीपीयू में, ठीक है। तो अभी हम आ जाते हैं चार्जिंग पे। तो चार्जिंग का भी कुछ कनेक्शन ऐसा है, यहाँ पे दो दो ट्रांजिस्टर है लगे हुए, इसके थ्रू होते हुए गया है हमारा सीपीयू में सिग्नल, फिर वहाँ से आउटपुट फिर निकला है और सीधा गया है, कहाँ गया है, बैटरी कनेक्टर पे, यानी वो भी काम सीपीयू से ही हो रहा है। ये देख लीजिए आप, बैटरी को भी डायरेक्ट पावर कहाँ जा रहा है, बैटरी का डायरेक्ट पावर सीपीयू में ही जा रहा है। यानी इसका मतलब ये है ये फ़ोन में पावर दी हुई नहीं है, इसकी वजह से डायरेक्ट सप्लाई सीपीयू में जा रहा है। तो अभी हम अगले टॉपिक पे आ जाते हैं, कैमरा। कैमरा तो मैंने आपको बता चुका है। तो बस आज के लिए इतना ही था। अगर आपने अभी तक के हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं। तो चलिए अब मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.